नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में मध्यप्रदेश के वन संसाधन जो हमारा टॉपिक चल रहा था उससे संबंधित जो है हमारा पार्ट थ्री है और इसी से संबंधित जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और साथ ही आप अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही अगर इसकी पीडीएफ आप लेना चाहते हैं तो यह पीडीएफ भी जो है आपको मिल जाएगी। इसके लिए आपको हमारा जो NISHCHAY EXAM App है उसको डाउनलोड करना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले जो हमारा पहला क्वेश्चन है इस वीडियो का उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन जो कि आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा वह है कि मध्यप्रदेश वन परियोजना को किसकी सहायता प्राप्त है। तो मध्यप्रदेश में एक वन परियोजना जो है संचालित की जा रही है और इसको जो है किसकी सहायता प्राप्त है। तो चार ऑप्शन है, यूरोपीय संघ को, अमेरिका, विश्व बैंक या भारतीय रिजर्व बैंक। तो इसको जो है किसकी सहायता प्राप्त है? तो जो वर्ल्ड बैंक या विश्व बैंक है उसकी सहायता जो है मध्यप्रदेश की इस वन परियोजना को आपके प्राप्त है। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन सी जो है राइट आंसर बनता है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्यप्रदेश सरकार द्वारा वन संरक्षण परियोजना का संचालन किया जा रहा है जिसे विश्व बैंक की सहायता प्राप्त है। साथ ही यहाँ पर विश्व बैंक या वर्ल्ड बैंक की बात आई है तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो सन 1945 में इसकी आपकी जो है स्थापना की गई थी। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, तो डेविड मलपास जो है आपके इसके वर्तमान में अध्यक्ष है। और वर्ल्ड बैंक का जो मुख्यालय कहाँ पर है, तो वाशिंगटन डीसी में जो है आपका वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय है। तो यह जो क्वेश्चन है और इससे जुड़ी जो जानकारी है हमारे लिए दोनों इंपॉर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा देख लेते हैं कि सागवान और साल मुख्य रूप से मध्यप्रदेश के सभी राष्ट्रीय उद्यानों में पाए जाते हैं। तो ये पेड़ होते हैं, यानी कि जो सागवान और साल के जो पेड़ होते हैं मुख्य रूप से किस प्रकार के होते हैं। चार ऑप्शन है, सदाबहार पेड़, पर्णपाती, शंकुधर या अल्पाइन। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है इस प्रकार के जो पेड़ होते हैं आपके सदाबहार होते हैं, यानी कि ऑप्शन ए जो सॉरी ऑप्शन बी जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनेगा। इस प्रकार के जो पेड़ होते हैं पर्णपाती वन आपके होते हैं। देख लीजिए इनसे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्यप्रदेश में लगभग सभी राष्ट्रीय उद्यानों में सागवान तथा साल के वृक्ष आपके पाए जाते हैं। ये वृक्ष जो है आपके पर्णपाती होते हैं। सागवान वृक्ष राज्य के मध्य दक्षिण क्षेत्र में अधिकांशतः आपके पाए जाते हैं और ये उष्णकटिबंधीय अर्ध पर्णपाती वन कुल अर्ध पर्णपाती वन कुल वन क्षेत्र का उन्नीस दशमलव तीन छः प्रतिशत है, जबकि साल वृक्षों का क्षेत्र जो है पूर्वी मध्यप्रदेश है। यह भी उष्णकटिबंधीय अर्ध पर्णपाती वन है तथा प्रदेश के कुल वन क्षेत्र का चार दशमलव एक पाँच प्रतिशत जो है यह पाए जाते हैं। मध्यप्रदेश के कुल वन क्षेत्रफल में जो चार दशमलव एक पाँच प्रतिशत जो वन क्षेत्र है वह आपका साल के वृक्ष का है। तो यह थी इनसे जुड़ी जानकारी।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि वन्य जीव प्रबंधन में आमतौर पर क्या शामिल होता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, अभ्यारण्यों और राष्ट्रीय उद्यानों को बनाना, यह भी आपका वन्य जीव प्रबंधन के अंतर्गत शामिल होता है। अगला क्वेश्चन है शिकार की रोकथाम और जानवरों की जनना, जानवरों की जनगणना गिनती, यह भी जो है आपका शामिल होता है। अगला है स्थायी जल संसाधनों को बढ़ावा देना, यह भी वन्य जीव प्रबंधन के अंतर्गत आपका शामिल होता है। तो ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है, उपयुक्त सभी। अगला को अगले इससे जुड़ी जानकारी यहाँ पर देख सकते हैं कि दिए गए सभी विकल्प जो है वन्य जीव प्रबंधन कार्य में आपके शामिल है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम किस साल से प्रभाव में आया है। चार ऑप्शन है 1991, 1972, 1984 या फिर 2000। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वह बनता है ऑप्शन बी 1972 से वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो है आपका प्रभाव में आया। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में आपका प्रभाव में आया था। इस अधिनियम को राष्ट्रपति की स्वीकृति 9 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को प्राप्त हुई तथा भारत के राजपत्र असाधारण दिनांक 11 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को पार्ट सेकंड में प्रथम बार जो है आपका प्रकाशित हुआ। देखिए अधिनियम को राष्ट्रपति की स्वीकृति तो 9 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को मिल गई थी, लेकिन जो भारत का राजपत्र है उसमें कब प्रकाशित हुआ तो सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित हुआ। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब यह राजपत्र में जो है आपका प्रकाशित होता है उसी दिन से जो है इसको आपका लागू माना जाता है। तो प्रथम बार जो है प्रकाशित सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर में 11 सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को जो है आपका प्रकाशित हुआ था। जबकि कृषि मंत्रालय की जो अधिसूचना थी जी एस आर ट्वेंटी में जो है दिनांक 25 जनवरी उन्नीस सौ तिहत्तर द्वारा इस अधिनियम को दिनांक 25 एक उन्नीस सौ तिहत्तर से मध्य प्रदेश में जो है आपका लागू किया गया था। तो यह हमारे लिए IMPORTANT QUESTION बनता है कि वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस साल में प्रभावी हुआ है, तो पूरे देश भर में आपसे पूछा जाए तो उन्नीस सौ बहत्तर में। वहीं अगर पूछा जाए कि मध्य प्रदेश में कब लागू हुआ तो मध्य प्रदेश में यह आपका उन्नीस सौ तिहत्तर से लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन, भारत का सबसे पुराना जंगल आपका कहाँ पर पाया जाता है या किस कहाँ पर है? चार ऑप्शन है, बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार पार्क या बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य में भारत का सबसे पुराना जंगल जो है आपका पाया जाता है। और बोरी अभ्यारण्य कहाँ पर है तो वर्तमान में जो मध्य प्रदेश का होशंगाबाद जिला है वहीं पर जो है आपका बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य है। और बोरी घाटी के नाम से भी जो है आपका जाना जाता है, जो कि अपने सागौन वृक्ष के लिए फेमस है। वहीं कान्हा राष्ट्रीय उद्यान की बात करें कि यह कहाँ पर स्थित है तो यह मध्य प्रदेश के वर्तमान में मंडला जिले में स्थित है और मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान आपका कान्हा किसलिए राष्ट्रीय उद्यान है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो यह आपका भोपाल में स्थित है और इसकी स्थापना अगर आपसे पूछ ली जाए तो 1979 में जो है आपकी इसकी स्थापना की गई थी। वहीं बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करें कि यह कहाँ पर है तो मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है और इसकी स्थापना आपकी कब की गई तो 1968 में जो है इसको आपका स्थापित किया गया था। तो यह कुछ मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय उद्यान थे।
चलिए यहाँ पर ये जो बोरी अभ्यारण्य है इससे जुड़ी कुछ जानकारी आप देख लीजिए। तो मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के सतपुड़ा के घने जंगलों में स्थित वन्यजीव बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में कहा जाता है कि यह जो है भारत के सबसे पुराने जंगल जो है आपके इस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। अड़तालीस हज़ार अड़तालीस हज़ार सॉरी अड़तालीस लाख पाँच हज़ार सात सौ पंद्रह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैले बोरी अभ्यारण्य में समृद्ध वनस्पति और जीव जो है आपके बहुत आयत में पाए जाते हैं। यह अभ्यारण्य शुष्क पर्णपाती वृक्षों और बांस के जंगलों से घिरा हुआ है। वैसे तो इसे अठारह में ही वन्यजीव अभ्यारण्य का दर्जा मिल गया, लेकिन स्वतंत्र भारत में इसे 1978 में जो है आपका स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए कि मध्य प्रदेश का कितना क्षेत्र प्राकृतिक जंगलों से जो है आपका आच्छादित है। देखिए यहाँ पर एक वर्ड आया है प्राकृतिक जंगलों से, यानी कि बिना मानव के हस्तक्षेप के हस्तक्षेप के जो आपका जंगल तैयार होता है उसे प्राकृतिक जंगल कहा जाता है। तो ये मध्य प्रदेश का कितना क्षेत्र जो है प्राकृतिक जंगलों से आपका आच्छादित है, तो ये यह है आपका चौरानवे हज़ार छः सौ उनब्बे वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है तो तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर जो है मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है। उसमें से आपका चौरानवे हज़ार छः सौ उनब्बे वर्ग किलोमीटर जो है आपका प्राकृतिक जंगलों से आच्छादित है। तो यहाँ से भी जो है क्वेश्चन बन सकता है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ जानकारी। तो मध्य प्रदेश आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2016-17 के अनुसार प्रदेश का चौरानवे हज़ार छः सौ नवासी वर्ग किलोमीटर क्षेत्र प्राकृतिक जंगलों से आच्छादित है। यह वन क्षेत्र प्रदेश के कुल भौगोलिक क्षेत्र का जो है आपका तीस दशमलव सात दो प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस जिले में न्यूनतम वन क्षेत्र जो है आपका पाया जाता है? चार ऑप्शन है, शाजापुर, शुजालपुर, रायसेन या डिंडोरी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है शाजापुर में जो है आपका मध्य प्रदेश का न्यूनतम वन क्षेत्र पाया जाता है। यही वह शाजापुर है जिससे कि आपका इक्यावनवा जिला बना है और मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला कौन सा है आपका आगर मालवा। तो इसी जिले से अलग होकर मध्य प्रदेश का इक्यावनवा जिला जो है आपका बना था। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। वन स्थिति रिपोर्ट 2015 के अनुसार मध्य प्रदेश का न्यूनतम वन क्षेत्रफल वाला जिला जो है आपका शाजापुर है, जिसका मात्र उनतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र जो है वन क्षेत्र है, जो कि जिले के कुल क्षेत्रफल का महज जो पॉइंट फोर सेवन प्रतिशत है, जबकि डिंडोरी जिले का वन क्षेत्रफल जो है आपका दो दो हज़ार सात सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर है तथा रायसेन का जो है दो हज़ार सात सौ तीस वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो देखिए यहाँ पर तो पॉइंट में भी नहीं है, जीरो पॉइंट फोर सेवन प्रतिशत ही जो है आपका है, यानी कि इस जिले का मात्र जो है आपका उनतीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ही जो है आपका वन क्षेत्र है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्न में से किस वस्तु का प्रयोग औषधि निर्माण के लिए आपका किया जाता है? चार ऑप्शन है, खेर, साल, सागौन या लाख है। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन है खेर का जो प्रयोग है आपका औषधि निर्माण के लिए जो है किया जाता है। साथ ही खेर से जो है आपका कत्था भी बनाया जाता है। तो यहाँ से भी जो है क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है।
दिए गए विकल्पों में से खेर का उपयोग औषधि निर्माण के लिए किया जाता है। और खेर की बात करें कि यह किस जिलों में, मध्य प्रदेश के किन जिलों में पाया जाता है, तो शहडोल, रीवा, सीधी, सागर, दमोह आदि जिलों में जो है आपका पाया जाता है। खेर के बीज की लकड़ी कत्था बनाने के उपयोग में लाई जाती है तथा शिवपुरी तथा बानमोर मुरैना में जो है कत्था बनाने का एक एक कारखाना जो है आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य वन विकास बोर्ड कब स्थापित किया गया था? तो चार ऑप्शन है, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ पिचहत्तर, पाँच जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी, बीस जुलाई नाइनटीन सेवेंटी नाइन या दस जुलाई नाइनटीन फिफ्टी फाइव। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है ऑप्शन ए, चौबीस जुलाई उन्नीस सौ पिचहत्तर को जो है आपका मध्य प्रदेश राज्य वन विकास बोर्ड जो है आपका स्थापित किया गया था। वनों के संरक्षण, संवर्धन और वृद्धि और उसके समुचित दोहन के उद्देश्य से प्रदेश में 24 जुलाई 1975 को मध्य प्रदेश वन विकास निगम की जो है आपकी स्थापना की गई थी। तो मध्य प्रदेश वन विकास निगम 24 जुलाई 1975 को आपका अस्तित्व में आया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का वह कौन सा जिला है जिसका सर्वाधिक वन घनत्व है? चार ऑप्शन है, धार, बालाघाट, गुना या विदिशा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है बालाघाट, मध्य प्रदेश का वह जिला है जहां पर सर्वाधिक वन घनत्व आपका पाया जाता है। वन स्थिति रिपोर्ट 2015 के अनुसार मध्य प्रदेश देश का सर्वाधिक वनाच्छादित राज्य है और मध्य प्रदेश का बालाघाट जिला प्रदेश का सर्वाधिक वन क्षेत्रफल 4970 वर्ग किलोमीटर के साथ पहले स्थान पर है। यह प्रतिशत के हिसाब से भी सर्वाधिक है। बालाघाट के कुल भौगोलिक क्षेत्र का तिरपन दशमलव आठ पाँच प्रतिशत जो है वन क्षेत्र है, इसलिए सर्वाधिक वन जो, जो वन घनत्व है वह भी आपका कहाँ पर है, तो मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर कि हिंडोला महल आपका कहाँ पर स्थित है। चार ऑप्शन है, ओरछा, मांडू, दतिया या शिवपुरी। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है मांडू में आपका हिंडोला महल स्थित है। वहीं पूछा जाए कि मांडू जो है मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो मध्य प्रदेश के धार जिले में आपका मांडू स्थित है। हिंडोला महल मांडू में स्थित है। यह शाही इमारतों में से एक है। इसका निर्माण होशंग शाह के शासनकाल में जो है आपका किया गया था। हिंडोला महल का उपयोग मुख्य रूप से दरबार के रूप में किया जाता था, जहां राजा बैठकर अपनी प्रजा की समस्याओं को सुनते थे। हिंडोला महल का शाब्दिक अर्थ आपका अगर पूछा जाए तो इसका अर्थ होता है झूलती जगह। यह महल पुराने समय के राजा और शासन की भव्यता का प्रतीक है। इस महल के निर्माण को करने वाले लोगों ने ही वारंगल के किले को इसकी प्रतिकृति के रूप में जो है आपका बनाया था। मालवा शैली की वास्तुकला वाले इस महल में बाहरी दीवारें 77 डिग्री के कोण पर झुकी हुई है, जिसके कारण इसे हिंडोला महल जो है आपका कहा जाता है। तो यहीं से क्वेश्चन आएगा कि जो हिंडोला महल है आपका कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश में एक जगह है मांडू, वहाँ पर जो है स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि निम्न में से कौन सा वन मध्य प्रदेश में सबसे अधिक पाया जाता है। चार ऑप्शन है, उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन, उष्णकटि उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन या उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन बी, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन जो है मध्य प्रदेश में आपके सर्वाधिक पाए जाते हैं। विविध जंगलों सहित प्राकृतिक संसाधनों के मामले में मध्य प्रदेश भारत के सबसे समृद्ध राज्यों में से एक है। चैंपियन एवं सेठ के वर्गीकरण के अनुसार राज्य में अठारह वन प्रकार है जो तीन प्रकार के वन समूह में बटे हुए हैं। पहले हैं आपके उष्णकटिबंधीय नम नम पर्णपाती वन, दूसरे हैं उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन और तीसरे है उष्णकटिबंधीय कटक वन। तो वन आच्छादन के आधार पर राज्य के वनों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के वन समूह के वन आच्छादन क्षेत्र का प्रतिशत के अनुसार वितरण वाले विभिन्न प्रकार के वन समूह के वन आच्छादन क्षेत्र का प्रतिशत के अनुसार वितरण इस प्रकार है। पहला है उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन और उष्ण उष्णकटिबंधीय कटक वन। तो यह जो तीन प्रकार के वन है मध्य प्रदेश में आपके पाए जाते हैं। और सबसे ज़्यादा कौन से है तो उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, उसके बाद उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन और उसके बाद उष्णकटिबंधीय कटक या कटीले वन जो है मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। अर्थात सर्वाधिक वन वन उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर पाया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश किसका सबसे बड़ा उत्पादक है? चार ऑप्शन है, इमारती लकड़ी, बांस का या तेंदू पत्ता या उपरोक्त दोनों का। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है उपरोक्त दोनों। बांस और तेंदू पत्ता का जो है सर्वाधिक बड़ा उत्पादक है या किसका सब सबसे बड़ा उत्पादक है तो बांस और तेंदू पत्ता का जो है मध्य प्रदेश सर्वाधिक बड़ा उत्पादक है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश देश का ऐसा पहला राज्य बन गया है जहां नौ बांस उत्पादक इकाइयां जो है आपकी एक साथ में जो है प्रारंभ की गई है। तो इसको भी जो है करंट अफेयर्स में हमने पढ़ा था, तो इसलिए यह जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। देखिए अगर आप करंट भी पढ़ना चाहते हैं, जनवरी, फरवरी और मार्च का जो करंट अफेयर्स था मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश का उससे संबंधित जो वीडियो है हमने इस चैनल पर अपलोड कर दिए हैं, तो अगर उन्हें नहीं देखा हो तो उन्हें भी जरूर आप जाकर देख सकते हैं। साथ ही जो अगले मंथ का करंट अफेयर्स है वह भी आपको कुछ दिनों में मिल जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर इससे जुड़ी जानकारी। तो राज्य के कुल वन क्षेत्र में से इकतीस हजार अंठानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर आरक्षित वन फैले हुए हैं। इमारती लकड़ी बांस का हर साल राज्य में अनुमानित तौर पर पैंसठ हजार टन जो है आपका उत्पादन होता है। बांस उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में दूसरा स्थान है। राज्य में हर साल तेंदूपत्ता का उत्पादन पैंसठ लाख मानक बैग है, जो राष्ट्रीय उत्पादन का लगभग तीस प्रतिशत आपका उत्पादित करते हैं। तेंदूपत्ता के संग्रह और व्यापार पर राज्य का एकाधिकार है। वहीं कृषि क्षेत्र में रोजगार की उपलब्धता कम होने पर गर्मी के मौसम के दौरान तेंदूपत्ते के संग्रह का काम लगभग पंद्रह लाख लोगों को रोजगार प्रदान करता है। तेंदूपत्ता संग्रह के काम से हर साल वनवासियों को जो है एक सौ पैंतालीस करोड़ रुपए की जो है आपकी आय प्राप्त होती है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। साथ ही देखिए यह जो बांस है इसको जो है आपको पहले ये पेड़ों की श्रेणी में शामिल था, लेकिन इसको जो है अब आपके घास की श्रेणी में जो है शामिल कर दिया गया है। क्योंकि जो घास की श्रेणी में इसको शामिल करने से क्या होगा कि इसकी जो कटाई है आसानी हो जाएगी और जो कागज उद्योग है उसमें इसका अधिक से अधिक उपयोग किया जा सकेगा।
अगला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश राज्य सरकार का निम्न उत्पादों में से किसका संग्रहण और परिवहन पर जो है आपका एकाधिकार है? तो तेंदुपत्ता पर जो है मध्य प्रदेश का जो है मध्य प्रदेश राज्य सरकार का संग्रहण और परिवहन पर आपका एकाधिकार है। वहीं अगर बात करें कि जो सर्वाधिक तेंदुपत्ता है पूरे देश भर में कितना उत्पादित होता है, तो जितना उत्पादित होता है उसका जो साठ प्रतिशत है केवल हमारा मध्य प्रदेश ही उत्पादित कर देता है। वहीं सर्वाधिक तेंदुपत्ता उत्पादक जो है किस जिले में होता है, तो मध्य प्रदेश के सागर जिले में जो है आपका होता है। चलिए देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के राष्ट्रीयकृत वन में किसका उत्पादन किया जाता है? चार ऑप्शन है, साल के बीज, तेंदुपत्ता, उपरोक्त में से कोई नहीं है या उपरोक्त दोनों। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है उपरोक्त दोनों, साल के बीज और तेंदुपत्ता ये जो दोनों है इनके राष्ट्रीयकृत वन में जो है आपका उत्पादन किया जाता है। तो मध्य प्रदेश में वनों से प्राप्त होने वाली संपदा साल वन, सागौन वन, बांस मुख्य संपदा, खेर वृक्ष, तेंदुपत्ता, लाख कत्ता, हरा गौण संपदा जो है आपकी है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में निम्न में से कौन से औषधीय पौधे आपके उपलब्ध है? घृत कुमारी, लेमन ग्रास, इनमें से कोई नहीं या यह दोनों। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है यह दोनों, यानी कि घृत कुमारी और लेमन ग्रास जो है मध्य प्रदेश में औषधीय पौधे आपके उपलब्ध है। वनों में एलोवेरा जिसे कि घृत कुमारी और लेमन ग्रास दोनों औषधियाँ जो है आपकी पाई जाती है। अगला है कि, कि कितने वन क्षेत्रीय मंडलों में मध्य प्रदेश को विभाजित किया गया है? चार ऑप्शन है, पंद्रह, सोलह, चौदह या तेरह। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है सोलह। मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश को जो है सोलह वन मंडलों या वन क्षेत्रीय मंडलों में आपका विभाजित किया गया है। मध्य प्रदेश राज्य सोलह वन क्षेत्रीय मंडल है। वन व्रत का मुख्य अधिकारी वन संरक्षक होता है। मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा वन व्रत पूछा जाए तो वह खंडवा है और सबसे छोटा वन व्रत अगर आपसे पूछा जाए तो वह है आपका होशंगाबाद। अगला क्वेश्चन है निम्न निम्नलिखित में से कौन सी मध्य प्रदेश सरकार का एक व्यापारिक एकाधिकार वाली उपज है? चार ऑप्शन है, साल का बीज, कपास, सागौन या गेहूं। तो इसका ए जो ऑप्शन है यानी कि साल का बीज हमारा राइट आंसर बनता है। साल का बीज मध्य प्रदेश सरकार की व्यापारिक एकाधिकार वाली उपज है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश में किस प्रकार की लकड़ी का उत्पादन किया जाता है जिसकी बनावट, रंग और धान्य गुणों के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है। चार ऑप्शन है, महोगनी, होली, आभूषण या सागौन। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है सागौन। ऑप्शन डी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश में सागौन के कुल वन सागौन के वन कुल वन क्षेत्रफल के लगभग 19 प्रतिशत भाग पर आपके पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में सागौन जबलपुर, होशंगाबाद, बैतूल, सागर, छिंदवाड़ा, झाबुआ, धार, खंडवा आदि जिलों में पाया जाता है। और होशंगाबाद का जो बोरी घाटी है, जो बोरी घाटी है होशंगाबाद का, वह आपके सागौन वनों के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है।
अगला question, Madhya Pradesh minor forest production federation यानी कि मध्य प्रदेश लघु वन उत्पाद संघ द्वारा विपणन के उत्पादों के ब्रांड का नाम क्या है? चार ऑप्शन है, नर्मदा आयु आयुर्वेदिक्स, चंपा हर्बल्स, विंध्य हर्बल्स, अरण्या आयुर्वेदिक्स। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है विंध्य हर्बल्स, जो है आपके मध्य प्रदेश लघु वन उत्पाद संघ द्वारा विपणन के उत्पादों के जो ब्रांड है उनका नाम है। देख लीजिए इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज व्यापार एवं विकारी सह विकास सहकारी संघ का गठन 1984 में आपका किया गया था। उक्त संघ मध्य प्रदेश के विभिन्न जिलों के प्राथमिक वनोपज सहकारी समितियों के माध्यम से किए जा रहे तेंदुपत्ता, साल बीज एवं कुल्लू गोद के व्यापार का समन्वय करता है तथा इन उत्पादों के निवर्तन की भी जो है व्यवस्था आपकी यहाँ पर करता है। इसके अतिरिक्त अन्य अकाष्ठीय वन उपजों का संग्रहण एवं व्यापार भी इन प्राथमिक वनोपज सहकारी समितियों द्वारा किया जा रहा है। मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज व्यापार एवं विकास सहकारी संघ शहद तथा अन्य हर्बल उत्पादों का प्रसंस्करण एवं विपणन का भी कार्य विंध्य हर्बल्स ब्रांड के अंतर्गत किया जाता है। साथ ही देखिए एक और ब्रांड है वह है आपका मृगनयनी। मृगनयनी जो ब्रांड है वह भी आपका मध्य प्रदेश का जो सरकार है उसी का जो ब्रांड है। और साथ ही इसके जो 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 दो शोरूम है मध्य प्रदेश के अलग अलग राज्यों के शहरों में जो है आपके खोले जा रहे हैं। पहला जो है नागपुर में खोला जाएगा और दूसरा जो है आपका इलाहाबाद में खोला जाएगा। वहीं यहाँ पर देखिए इसकी बात आई है आपके जो है वन उपजों की बात आ रही है, तो यहाँ पर एक करंट का जो क्वेश्चन है वह भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के वन मंत्री कौन है। तो वन मंत्री वर्तमान में मध्य प्रदेश के आपके विजय शाह है। तो विजय शाह वर्तमान में आपके मध्य प्रदेश के वन मंत्री है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से क्या मध्य प्रदेश औषधीय पौधा मिशन का कार्य नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो औषधीय पौधों की खेती के लिए अनुदान करना यह मध्य प्रदेश का जो औषधीय पौधा है उसका कार्य है। औषधीय पौधे की नर्सरी तैयार करना यह भी इस मिशन के अंतर्गत आपका शामिल है। औषधीय पौधों की खेती के लिए कार्यशालाओं का आयोजन करना यह भी इसके अंतर्गत शामिल है। यानी कि ऑप्शन बी जो है हमारा राइट आंसर बनता है कि उत्पाद की ब्रांडिंग और बिक्री जो है आपका औषधीय पौधा मिशन का कार्य नहीं है। मध्य प्रदेश राज्य औषधीय पौधा मिशन केंद्र का सौ प्रतिशत सहायता से चलने वाला मध्य प्रदेश राज्य राज्य औषधीय पौधा मिशन वर्ष 2008-9 से प्रारंभ किया गया। तो देखिए मध्य प्रदेश राज्य औषधीय जो पौधा मिशन है इसकी बात करें तो यह जो है इसको केंद्र से जो है इसको पूरी की पूरी जो आपकी सहायता मिलती है या जो आर्थिक सहायता मिलती है पूरी की पूरी केंद्र से मिलती है और इसकी शुरुआत जो है आपकी 2008-9 में जो है मध्य प्रदेश में की गई थी। मुख्य घटक इसके अंतर्गत की बात करें तो मॉडल बड़ी एवं छोटी रोपणियों की स्थापना करना, औषधीय पौधों की खेती पर अनुदान, कृषकों को प्रशिक्षण सह भ्रमण राज्य के भीतर और बाहर भी राज्य स्तरीय कार्यशालाओं का आयोजन करना, औषधीय पौधों के फसलोत्तर का प्रबंधन करना, प्रसंस्करण एवं विपणन प्रोत्साहन पर जो है आपका अनुदान करना, इस जो पौधा मिशन है मध्य प्रदेश राज्य राज्य औषधीय पौधा मिशन इसका जो है प्रमुख कार्य है या इसका मुख्य घटक है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मधई जंगल मध्य प्रदेश के निम्नलिखित जीव मंडलों में से किसका एक हिस्सा है? चार ऑप्शन है, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, पंचमढ़ी राष्ट्रीय उद्यान। तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है इसका आपका राइट आंसर बनता है। देखिए यह मधई नहीं मड़ई, मड़ई जो जंगल है वह है यहाँ पर मड़ई जंगल। मड़ई जंगल जो है मध्य प्रदेश के किस जीवमंडलों का एक हिस्सा है? तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान के एक हिस्सा है। जैव सांस्कृतिक विविधता से उत्पन्न से संपन्न इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में आपकी की गई थी। तो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना आपकी कब की गई थी? 1983 में। और मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो आपका मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। पंचमढ़ी को सतपुड़ा की रानी भी कहा जाता है। पंचमढ़ी रानी तो है और पंचमढ़ी रानी है तो मड़ई सतपुड़ा की राजकुमारी। इस प्रकार कहा जाता है कि अगर पंचमढ़ी रानी है तो जो मड़ई जो है आपका सतपुड़ा की राजकुमारी है। भोपाल से करीब 130 किलोमीटर दूर मड़ई सतपुड़ा नेशनल पार्क का हिस्सा है। डेढ़ हजार वर्ग किलोमीटर में फैले विशाल सतपुड़ा के जंगलों में इस राजकुमारी मड़ई का साम्राज्य करीब डेढ़ सौ वर्ग किलोमीटर में है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ का गठन किस वर्ष किया गया था? चार ऑप्शन है 1980, उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ अट्ठासी या 1990। तो इसका जो आपका जो राइट आंसर बनता है उन्नीस सौ चौरासी में मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ का जो है आपका गठन किया गया था। वनोपज के संग्रहण एवं व्यापार से वनवासियों को लाभ दिलाने की दृष्टि से 1984 में मध्य प्रदेश राज्य लघु वनोपज सहकारी संघ मर्यादित का गठन हुआ। उक्त संघ प्रदेश के विभिन्न जिलों के प्राथमिक वनोपज सहकारी समितियों के माध्यम से विक्रय किए जा रहे तेंदुपत्ता, साल बीज एवं कुल्लू गोंद के व्यापार का जो है आपका समन्वय करता है तथा इन उत्पादों के निवर्तन की भी जो है व्यवस्था आपकी करता है। अगला क्वेश्चन यह है कि किस वर्ष जैव विविधता विभाग का गठन मध्य प्रदेश में किया गया था? चार ऑप्शन है 2001, 2002, 2000 या 2003। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश में 2001 में जैव विविधता विभाग का जो है आपका गठन किया गया है। और यह जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट बनता है, कई बार जो है एग्जाम में आ चुका है और आने वाली एग्जाम में पूछे जाने की हंड्रेड परसेंट इसकी संभावना है। चलिए देखते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। तो भारत सरकार द्वारा अधिसूचित जैविक विविधता अधिनियम 2002 के प्रावधानों के अनुसार राज्य सरकार द्वारा प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड का जो है गठन किया गया। मध्य प्रदेश जैव विविधता नियम 2004 को 17 बारह 2004 को जैव विविधता अधिनियम 2002 की धारा तिरसठ ए के प्रावधान के तहत राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित किया गया था। बोर्ड के संविधान के बारे में अधिसूचना 11 अप्रैल 2005 को जो है आपकी जारी की गई थी। तो इसी के साथ जो हमारा आज का ये जो सेशन था यहीं पर कंप्लीट होता है। सेशन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ऑन करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.